अस्ताम अलेकुम दोस्तों मैं हो शानवास और आप देख रहे हैं आई न्यूज एच्टी हम लिए आपको मुकम्मल सीखने और समझने के लिए जरूरी है कि आप हमारी तमाम गुदरिकसाथ को देखें किसी भी किसम की रहनपाई के लिए आप हमें कमेंट कर सकते हैं अगर कुछ बात आपको सब्सक्राइब कर दोस्तों आज यह जो नुस्खा हम आपको बताने जा रहे हैं यह बहुत ही कीमती नुस्खा है दोईया नोट फरमा लें सालिब चमबा, सालिब मिसरी, मुस्ली सुफएद, तुखम हयाद, सब दो दो तोला, सब अद्वियात पीस कर कपड़े में चान लें इतियात करें कि कोई भी दवा गिरेंडर में न पीसे अकसर पंसार के पास आजकल गिरेंडर आ चुके हैं और वो एक ही मेंट में सारी दवाईया पीस लेते हैं उस गिरेंडर की मदद से यह जो तमाम दवाईया हैं आपने गिरेंडर की मदद से नहीं पीसनी बाद में ये नीचे वाले जो कुष्टे हैं वो आप उनमें मिक्स करें कुष्टा फावलाद, कुष्टा मिरकांग, कुष्टा सैधाता, कुष्टा कली ये तमाम कुष्टे दस-दस किराम हो उसके बाद इस्वागूल पांच तॉला इन सारी दमाईयों को, इन सारी अधियात को आपस में मिला लें, बिलकुल मिक्स करें उसके बाद इसको नहार मू, आधा तोला, दही के साथ भी आप इसको इसको इस्तमाल कर सकते हैं सुबा के टाम शाम खाने के एक गंटा बाद दूद के साथ परहिस चाए बिलकुल बंद कर दे, मालते पकोड़े समों से बिलकुल बंद कर दे और चाए बिलकुल इस तरह से बंद कर दे, कि चाए का एक घूंड भी ना ले अगर आपने एक हफ़ता दूआई इस्तमाल की है, अगर एक घूंड भी आपने चाए का पी लिया तो सारी एक हफ़ता की दूआई का असर एक घूंड चाए के एक घूंड में खतम हो जाएगा तो आपने चाय से बालकुल परहिस करना है अगर ये नुसका आपने आजमाना है तजरबा करना है तो चाय से बिलकुल परहिस कीजिएगा इन्शालला दो या तीन खुराग में आपको फर्क वाजिया महसूस हो जाएगा जो पेशाब में कत्रे आते हैं वो तो मैं समयता हूँ अगर दवाईया असल हो तो आपको एक ही खुराग में असर वाजिया नज़र आजाएगा दवाई का तो ये था हमरा कामयाब नुसका बहुत ही कीमती नुसका है आप इसको जरूर आजमाएं आजमाने के बाद हमें कमenड में उसके फाइदे शेयर करें कि आपको कितना फाइदा नज़र आया इस नुसके के बाद उमीद करते हैं कि आपको ये वीडियो को बहुत अच्छी लगी होगी इंशालला हमारी तूम वेडियो जो आने वाली वीडियो तो आपके लिए बहुत ही कीमती थाबित होंगी तो हमारी आने वाली वीडियो का इंतजार किएगा अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और साथ में दिया गया बेल आइकन का बटनों से किलिक कर दें